दोस्तों, अगर आपके एंड्रॉयड स्मार्टफोन की डिस्प्ले के ऊपर एक पर्पल स्पॉट आ चुका है जो कि धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, तो ये वीडियो देखना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको इसके कॉजेज़ बताऊंगा, साथ में मैं आपको इसके सॉल्यूशन भी बताऊंगा। अब देखिए, ये प्रॉब्लम आप उसी स्मार्टफोन के अंदर फेस करोगे जिसके अंदर एमोलेड डिस्प्ले है, और बेसिकली ये ओप्पो के स्मार्टफोन और सैमसंग के एम सीरीज़ के फ़ोन के अंदर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है। इसका रीज़न बहुत सिंपल सा है कि बजट सेगमेंट के अंदर भी अब काफ़ी सारे स्मार्टफोन प्लेयर्स एमोलेड डिस्प्ले को इंट्रोड्यूस कर चुके हैं। तो जो एमोलेड डिस्प्ले की क्वालिटी है बजट सेगमेंट के अंदर वो इतनी अच्छी नहीं है, जिसकी वजह से इसके अंदर ये प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। अब ये प्रॉब्लम्स आती क्यों हैं? सबसे पहला रीज़न है ड्रॉप। अगर आप अपने फ़ोन को कहीं ड्रॉप कर देते हो या फिर उस पर कोई चीज़ हिट कर जाती है तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि आपका एमोलेड डिस्प्ले डैमेज हो जाएगा। उसके अंदर का जो पैनल होता है वो बहुत थिन होता है और बहुत लाइट इंपैक्ट से भी वो डैमेज हो सकता है। बजट सेगमेंट के अंदर डिस्प्ले की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती और एक बहुत छोटा सा इंपैक्ट भी उसको डैमेज कर सकता है। अब ज़रूरी नहीं कि आपकी स्क्रीन पर क्रैक आए, हो सकता है कि आपकी स्क्रीन पर क्रैक ना आए फिर भी इंटरनली उस पर इंपैक्ट पड़े और वो डैमेज हो जाए। तो ऐसे केस में जहां से भी वो पैनल डैमेज होगा वहां पर आपकी डिस्प्ले के ऊपर एक पर्पल स्पॉट आ जाएगा और धीरे धीरे हो सकता है वो बढ़ते बढ़ते पूरी डिस्प्ले के अंदर फैल जाए। इसके अलावा जो दूसरा रीज़न वो यहाँ पर हो सकता है वो है एक्सट्रीम हाई टेम्परेचर। अगर आप अपने डिस्प्ले को बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर के अंदर यूज़ करते हो तो भी चांसेस हैं कि आपका डिस्प्ले पर्पल हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, आप अपने स्मार्टफोन को रोज नेविगेटिंग के लिए यूज़ कर रहे हो, उस पर आप गूगल मैप्स चलाते हो और उसे अपनी गाड़ी के डैशबोर्ड पर लगा देते हो, तो ऐसे केस के अंदर जीपीएस की वजह से आपका स्मार्टफोन हीट होगा और सनलाइट की वजह से भी वो हीट होगा। तो ऐसी एक्सट्रीम हीट जब आपकी डिस्प्ले पर बार बार पड़ेगी तो वो भी आपके डिस्प्ले को डैमेज कर सकती है। मेरे पास सैमसंग गैलेक्सी m21 था और डेढ़ साल बाद मुझे प्रॉब्लम उसके अंदर फेस करनी पड़ी। मेरी जो डिस्प्ले है वो पर्पल होती जा रही थी। अब ना तो मेरा फ़ोन गिरा था और ना ही मैं उसको एक्सट्रीम हीट के अंदर यूज़ करता था, फिर भी मेरे फ़ोन के अंदर ऐसी प्रॉब्लम आ रही थी और मैं समझ नहीं पा रहा था कि ऐसा हुआ क्यों, क्योंकि मेरा फ़ोन तो गिरा भी नहीं था। सिर्फ एक चीज़ है जिससे मेरे फ़ोन की डिस्प्ले ख़राब हो सकती है, जिस पर मुझे शक है। लॉकडाउन पीरियड के अंदर मैं अपने स्मार्टफोन को सैनिटाइज़र से बार बार साफ करता था और सैनिटाइज़र की डेंसिटी बहुत ज़्यादा कम होती है। हो सकता है सैनिटाइज़र अंदर स्लिप कर गया हो और उसके अंदर जो अल्कोहल प्रेजेंट होती है उसने मेरी एमोलेड डिस्प्ले को डैमेज कर दिया हो। रीज़न कुछ भी हो, पर जो डिस्प्ले है वो तो डैमेज हो ही चुकी थी। ज़्यादातर मुझे यही लगता है कि सैनिटाइज़र की वजह से मेरा फ़ोन ख़राब हुआ और ये चीज़ पॉसिबल है क्योंकि स्मार्टफोन के जो इंटरनल कंपोनेंट्स होते हैं वो वाटरप्रूफ नहीं होते और अगर वहाँ पर अल्कोहल पहुँच जाए तो डैमेज डेफिनेटली हो सकता है। अब इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है? देखिए, इस प्रॉब्लम के पास दो ही सॉल्यूशन है जो कि आप लोग कर सकते हो। सबसे पहला सॉल्यूशन, अगर आपके डिस्प्ले का कोई पार्ट पर्पल हो चुका है तो आप सिंपली अपने डिस्प्ले को यूज़ करते रहिए, करते रहिए। यानी कि जैसे कि आप अभी तक अपना स्मार्टफोन यूज़ करते आ रहे थे, आप उसको वैसे ही यूज़ करते रहिए जब तक आपकी डिस्प्ले चलती है, क्योंकि इसको आप फिक्स नहीं कर सकते हो।
अगर वो प्रॉब्लम बाकी डिस्प्ले के अंदर स्प्रेड नहीं हो रही है तो आप अपने डिस्प्ले को कंटिन्यूसली यूज़ करते रहिए, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आपका फ़ोन नॉर्मली चार्ज होगा और नॉर्मली परफॉर्म करेगा, उस चीज़ में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। हालांकि इस चीज़ को आप तभी कर सकते हो अगर वो आपके डिस्प्ले के ऊपर फैल नहीं रहा। अगर आप पैसा खर्च नहीं करना चाहते तो आप उस छोटे से स्पॉट के साथ अपने स्मार्टफोन को यूज़ करते रहिए। दूसरा सॉल्यूशन है कि आप डिस्प्ले को चेंज करा दीजिए। आप अपने स्मार्टफोन डिस्प्ले को सर्विस सेंटर लेकर जाइए और उनसे बोलिए कि वो इसे चेंज करके दें। अगर आपका स्मार्टफोन इन वारंटी भी है तो भी वो डिस्प्ले को फ्री में चेंज नहीं करने वाले, क्योंकि वो उसको इम्पैक्ट के अंदर मानेंगे और वो आपसे बोलेंगे कि आपने फ़ोन को ज़रूर ड्रॉप किया होगा, तो आपको पैसा उनको पे करना पड़ेगा, पर आपकी डिस्प्ले ठीक हो जाएगी। मेरे केस में मेरे सैमसंग गैलेक्सी m21 के अंदर जो सर्विस सेंटर ने मुझे कोट दिया था वो था फोर थाउजेंड रुपीज़। हालांकि मैंने उस डिस्प्ले को ठीक नहीं कराया और उस स्मार्टफोन को आगे बेच दिया सेकेंड हैंड मार्केट के अंदर, क्योंकि मुझे ठीक नहीं लगा कि मैं चार हज़ार रुपये देकर इस स्मार्टफोन को ठीक कराऊँ। स्मार्टफोन के अंदर कुछ और भी प्रॉब्लम्स थी। अगर आप लोकल डिस्प्ले डलवाते हो तो थोड़ी सस्ती भी पड़ सकती है, पर आपको डिस्प्ले तो डलवानी ही पड़ेगी। इसके अलावा इसका कोई भी सॉल्यूशन नहीं है, इसको रिवर्स नहीं किया जा सकता और ये धीरे-धीरे आपके डिस्प्ले के अंदर स्प्रेड होता जाएगा। क्योंकि अगर आपने देखा हो, अगर कांच एक जगह से टूट जाए तो धीरे-धीरे जो दरारें हैं वो पूरे कांच के अंदर फैल जाती हैं। जहाँ जहाँ पर प्रेशर पड़ेगा वहाँ पर कांच के अंदर दरारें पड़ती जाती हैं। ऐसा ही एमोलेड डिस्प्ले के साथ है। जहाँ से अंदर से पैनल टूट गया वहाँ पर तो पर्पल स्पॉट रहेगा ही, पर जैसे जैसे बाकी की स्क्रीन पर प्रेशर पड़ता जाएगा तो वहाँ से भी वो पैनल टूटता जाएगा, जिसकी वजह से जो पर्पल स्पॉट है वो धीरे धीरे आपके पूरे स्मार्टफोन की स्क्रीन के ऊपर फैल जाएगा और फिर आपको अल्टीमेटली डिस्प्ले चेंज करानी ही पड़ेगी। तो जब तक वो आपके डिस्प्ले के ऊपर पूरी तरीके से नहीं फैलता है तब तक आप अपने स्मार्टफोन को बिंदास यूज़ करते रहिए। आज की वीडियो के अंदर इतना ही। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को कर दीजिए लाइक, साथ में हमारे यूट्यूब चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्टे टैकी, स्टे कनेक्टेड।